एक पुरानी कहावत है कि अगर आप दूसरे के लिए कुआँ खोदते हैं तो उसमें आपके खुद के भी गिरने का डर बना रहता है। या इसी को दूसरे शब्द में बोले तो ऐसा कहा जा सकता है, कर भला तो हो भला। कभी भी जानबूझकर दूसरे के लिए नुकसान नहीं सोचना चाहिए, वरना वो तीर कब उड़कर आपके तरह ही वापस आ जाए, ये कहा नहीं जा सकता। ऐसा ही हुआ है कुछ अभ्यर्थियों के साथ। आइए दिखाते हैं कि क्या हुआ है। सबसे पहले आपको स्पष्ट कर दें कि स्क्रीन पर जो आप एक लेटर देख रहे हैं, वैसे तो उत्तर प्रदेश का लेटर है, लेकिन इससे उन अभ्यर्थियों को झटका लगने वाला है जिन्होंने उत्तर प्रदेश से डीएलएड किया है, चाहे प्राइवेट संस्थान से किया है या फिर सरकारी संस्थान से किया है। अब आप पूछेंगे कि ये बताने का मकसद क्या है। एक अभ्यर्थी हैं, उन्होंने बीएड को बाहर करने के लिए पिटिशनर बन गए हैं और मुझे अच्छे तरीके से पता है कि उन्होंने बहुत चंदा इकट्ठा किया है और सुप्रीम कोर्ट में बीएड को बाहर करने के लिए, जबकि मामला राजस्थान का था, लेकिन बिहार से वे कूद पड़े हैं और उन्होंने उत्तर प्रदेश से डीएलएड किया हुआ है। लेकिन आज देखिए कि उड़ता तीर कैसे वापस उन्हीं की तरफ आ गया। स्क्रीन पे जो आपको लेटर दिखाई दे रहा है, ये उत्तर प्रदेश में इस बार डीएलएड में जो एडमिशन हो रहा है उसके लिए है। आप पूछेंगे कि यहाँ पर जो एडमिशन हो रहा है डीएलएड का, उससे हम लोग का क्या मतलब है, तो मतलब बहुत स्पष्ट कर देते हैं, क्योंकि इसमें जो नियम लिखे गए हैं ये नियम हमेशा से उत्तर प्रदेश में लागू हैं, हर बार लागू हैं, और बिहार में भी जो छठे चरण में शिक्षक नियोजन की प्रक्रिया हुई थी उसमें भी ये नियम लागू हुए थे। और बिहार के ऐसे अभ्यर्थी जिन्होंने उत्तर प्रदेश से डीएलएड कर लिया था, उनको छठे चरण में भी बाहर का रास्ता दिखा दिया गया था। आप लोग को ये बात पहले से भी पता होगी और आज इसका सबूत भी आप स्क्रीन पर देख पाएंगे। सबसे पहले स्पष्ट कर देते हैं, यहाँ पर अगर आप स्क्रीन पर देखेंगे तो ये उत्तर प्रदेश में डीएलएड में जो एडमिशन होने वाला है उसके लिए ये लेटर है। इसका पेज नंबर टू जो है ये सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है, इस पर आप लोग को आना चाहिए। पेज नंबर टू पे अगर आप देखें तो यहाँ पर हाईलाइट कर देते हैं, लिखा गया है कि आपको योग्यता क्या होनी चाहिए, प्रशिक्षण हेतु आवेदन कौन लोग दे सकेंगे। तो लिखा गया है, सबसे पहले तो यहाँ पर बताते हैं कि आवेदकों द्वारा किसी भी एक जनपद अथवा गृह जनपद से एक ही आवेदन किया जाएगा। उसके द्वारा किया गया आवेदन प्रदेश के समस्त जनपदों के लिए राजकीय डायट एवं निजी डीएलएड प्रशिक्षण संस्थानों में प्रवेश हेतु मान्य होगा। यानी कि ये जो नियम है, ये जो सरकारी संस्थान है जिनको डायट कॉलेज कहा जाता है उन पे भी लागू है, और जो प्राइवेट कॉलेज है उन पे भी लागू है। इसलिए बाद में कमेंट करके कोई आदमी ये मत बोले कि ये तो केवल सरकारी के लिए है। और हम लोग नीचे चलते हैं और नीचे देखते हैं कि नियम क्या लिखे गए हैं। कि आप देख रहे हो यहाँ लिखा भी गया है आवेदक के लिए अर्हता, आयु एवं निवास क्या है।
मतलब कि एलिजिबिलिटी क्या है कि उत्तर प्रदेश से कौन लोग कर सकते हैं डीएलएड, इसके लिए दिखा रहे हैं कि क्या है। यहाँ पे आ जाइए, सबसे मेन जो मुद्दा है यही है निवास। ऐसे अभ्यर्थी आवेदन हेतु पात्र होंगे जो उत्तर प्रदेश के अस्थायी निवासी हों। प्रवेश के समय होने वाले अभिलेखीय जांच में अभ्यर्थी को उत्तर प्रदेश में अपने गृह जनपद का सक्षम अधिकारी द्वारा प्रवेश की तिथि तक जारी किया गया निवास प्रमाण पत्र प्रस्तुत करना अनिवार्य होगा, अन्यथा की स्थिति में अभ्यर्थी का आवेदन पत्र निरस्त कर दिया जाएगा। यानी कि आपको ऊपर में हम लोगों ने दिखा दिया है कि ये किस संदर्भ में कहा जा रहा है, चाहे गवर्नमेंट कॉलेज हो या निजी कॉलेज हो, यानी कि प्राइवेट डीएलएड कॉलेज हो उत्तर प्रदेश के। और इन दोनों में ही यह नियम लागू है कि अब वहाँ से उत्तर प्रदेश से वही लोग डीएलएड कर सकते हैं जो उत्तर प्रदेश के रहने वाले हैं, उत्तर प्रदेश के निवासी हैं। आप देख पा रहे होंगे यहाँ स्पष्ट लिखा गया है कि ऐसे अभ्यर्थी आवेदन हेतु पात्र होंगे जो उत्तर प्रदेश के अस्थायी निवासी हों और एडमिशन के समय ही इनको उत्तर प्रदेश का निवास प्रमाण पत्र प्रस्तुत करना अनिवार्य होगा। अब आप तुरंत कहेंगे कि यह नियम तो 2022 के लिए नहीं भाई मेरे, ये 22 के लिए नहीं बल्कि ये बहुत लंबे समय से उत्तर प्रदेश में नियम चला रहा है। भले आपने जिस दलाल से, फिर से सब प्रयोग कर रहे हैं सुन लीजिए, दलाल से आपने बनवाया हो, खरीदा हो डीएलएड का डिग्री, उसने तो एडमिशन लेते समय आपको झांसा देके बनवा ही दिया होगा और उसने बोला होगा कि इस तरह का कोई नियम नहीं है। लेकिन बिहार में छठे चरण में भी जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होना शुरू हुआ तो आप लोग को अच्छे से याद होगा कि जिन लोगों ने उत्तर प्रदेश से डीएलएड किया था उन लोगों की डिग्री इस आधार पर अमान्य कर दी गई कि उत्तर प्रदेश से डीएलएड केवल वही लोग कर सकते हैं जो उत्तर प्रदेश के निवासी हैं। इसलिए अगर आप में से किन्हीं अभ्यर्थी ने उत्तर प्रदेश से डीएलएड कर लिया है तो आपके लिए खतरे की घंटी है, क्योंकि छठे चरण में भी ऐसा हुआ है कि बाहर का रास्ता दिखाया गया है, सातवें चरण में भी ऐसा होगा, क्योंकि कोई भी कोर्ट या कोई भी सरकार नियमों के विरुद्ध जाके ऐसा नहीं कर सकती है। आप स्पष्ट देख सकते हैं लिखा हुआ है, भाई सीधी सी बात है कि उत्तर प्रदेश से डीएलएड कौन कर सकते हैं, जो वहाँ के रहने वाले हों। और आप बिहार के रहने वाले हैं तो आप फिर उत्तर प्रदेश से डीएलएड कैसे कर लिए हैं, चाहे वो गवर्नमेंट कॉलेज हो या प्राइवेट कॉलेज हो। इसका मतलब कि आपने जाली प्रमाण पत्रों के आधार पर उत्तर प्रदेश से डीएलएड कर लिया है। तो छठे चरण में भी बहुत सारी महिला अभ्यर्थियों को इस कारण से बाहर का रास्ता दिखाया गया, पुरुष अभ्यर्थी भी कुछ थे, सातवें में भी ऐसा ही होगा। तो ये बात थी उत्तर प्रदेश की, और ये नियम बहुत लंबे समय से, बाकी तो ये डीएलएड एडमिशन है तो इसमें बहुत सारा नियम है, इन नियमों से आपको कोई मतलब है नहीं, क्योंकि आपको तो अभी डीएलएड में एडमिशन लेना नहीं है। नीचे बार बार चर्चा की गई है, अगर इसमें ऊपर से नीचे तक जाइएगा तो बार बार इस बात की चर्चा की गई है कि सारे नियम गवर्नमेंट कॉलेज और प्राइवेट कॉलेज दोनों पे ही लागू होगा। ऐसा नहीं है कि नियम केवल गवर्नमेंट कॉलेज पे लागू होगा। उदाहरण के लिए एक चीज़ और दिखा देते हैं कि अगर आप देखिएगा तो यहाँ पर लिखा हुआ है गवर्नमेंट कॉलेज का फीस देख लीजिए, यहाँ पर फ़ी लिखा हुआ है जो गवर्नमेंट कॉलेज है, जो डाइट है, डाइट का फीस आपको लिखा हुआ है इस पूरे में, डाइट का फीस है। लेकिन इसके जस्ट नीचे चलेंगे आप तो जो प्राइवेट कॉलेज है इसका भी फीस लिखा है। देखिए यहाँ लिखा है निजी संस्थानों हेतु फीस यहाँ लिखा गया है निजी संस्थानों हेतु फीस इकतालीस हज़ार रुपये होंगे, ठीक है। अब होता क्या है कि बिहार <coughs> सॉरी माफ़ कीजिए, अब होता यह है कि बिहार के अभ्यर्थियों को जो ब्रोकर होते हैं, दलाल होते हैं, वे लालच देके उत्तर प्रदेश से डीएलएड करवा देते हैं, क्योंकि उत्तर प्रदेश से करने में कम खर्च लगता है। बिहार में ऑलमोस्ट आपको कीजिएगा तो सवा लाख, लाख, सवा लाख, डेढ़ लाख तक पड़ जाता है। पूरे बिहार में अलग अलग फीस है, अलग अलग जो प्राइवेट कॉलेज, इससे सस्ता उत्तर प्रदेश में होता है। लेकिन अब देखिए कि बाहर से करने पर आपको क्या नुकसान हुआ कि आपका पैसा भी खर्चा हुआ और आपकी डीएलएड की डिग्री जो है ये भी बिहार में अगर आपने उत्तर प्रदेश से किया है तो मान्य नहीं होगा। तो इसका सामना आप लोग को करना पड़ेगा सातवें चरण में। तो ये तो थी खबर उत्तर प्रदेश के डीएलएड के संबंध में। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर से आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you.